Hello friends, welcome to my another recipe. आज आप लोग के लिए लेकर आई हूँ मैं veetroot का मज़ेदार Sweet. तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले इस recipe को स्टार्ट करने के लिए हम ग्राइंडर जार के अंदर में दो कप बराबर चॉप किया हुआ चुकंदर को लेंगे। अब इसको हम ग्राइंड कर लेंगे विदाउट पानी, और इसके बाद हम मेजरमेंट से एक कप पानी इसके अंदर ऐड कर देंगे। दोबारा से हम ग्राइंड कर लेंगे इस तरह से। अब हम एक बॉल का अंदर में स्टेनर रख के इसको छान लेंगे और इसका रस अलग कर लेंगे। हमने प्रॉपरली पूरा veetroot का रस को अलग कर लिया है। तो फाइनली हमने सारा सूप को अलग कर लिया है छान के, और इसके अंदर में हम मिलाएंगे कॉर्नफ्लोर को। कॉर्नफ्लोर हम फाइव टीस्पून बराबर इसमें ऐड करेंगे। अब इसको अच्छे से फेंटेंगे ताकि इसमें कोई भी लम्स ना रहे। सारा कॉर्नफ्लोर को हमने फेंट लिया है। अब इसके अंदर में मिलाएंगे एक कप पानी। हमने दो कप चुकंदर लिया था और ग्राइंड करने का टाइम में हमने एक कप लिया था। अभी हम एक कप और मिला रहे हैं और इसमें हम शुगर ऐड कर रहे हैं आधा कप। तो हम अब दोबारा से फेंट रहे हैं अच्छे से ताकि शुगर अच्छे से मेल्ट हो जाए। कंटिन्यू फेंटने के बाद में प्रॉपर हमारा जो सूप है veetroot का रेडी हो चुका है। अब पैन को बिठा लेना है गैस का ऊपर में। हम इस टाइम गैस का फ्लेम को हाई रखेंगे और सारा सूप को ऐड कर देंगे। अब स्पैचुला से हम कंटिन्यू इसको चलाते रहेंगे। इस टाइम हमारा गैस का फ्लेम हाई रखा हुआ है। कंटिन्यू लगातार चलाते रहे, हम एक बार भी रुकेंगे नहीं, नहीं तो इसके तली पे कॉर्नफ्लोर लग सकता है। और प्रॉपर हमने आठ से नौ मिनट चलाने के बाद में ये थिक होके आ रहा है, इसका थिकनेस देख सकते हो। अब इसके अंदर में हम चार टीस्पून घी ऐड करेंगे। घी एक साथ नहीं ऐड करेंगे, वन वन स्पून करके डालते रहे और मिलाते रहे। अगर हम एक साथ डालने के लिए कोशिश करेंगे तो हमारा ये जो बैटर है नीचे लग जाएगा तली पे, इसलिए रुकना नहीं है बिल्कुल। एक हाथ से घी ऐड करते ही जाना है और एक हाथ से चलाते ही जाना है।
तो प्रॉपर हम इसी तरह चार टीस्पून घी को मिलाएँगे और चलाते रहेंगे कंटिन्यू। अब प्रॉपर हमारा पूरा घी मिल चुका है इसमें। अब ये पूरा थिकनेस आ चुका है बैटर के अंदर में। अब लास्ट में हम ऐड करेंगे इलायची टुकड़ा। अगर आपका पास इलायची का पाउडर हो तो भी चलेगा। आप अपना मनपसंद का ड्राई फ्रूट ऐड करें। हमने चॉप किया हुआ अपना मनपसंद का ड्राई फ्रूट भी इसमें मिला दिया है। अब सारा बैटर के अंदर में ये ड्राई फ्रूट को भी मिलाएंगे अच्छे से। ड्राई फ्रूट मिलाने के बाद और एक से दो मिनट हम चलाते रहेंगे ताकि हमारा जो ये बैटर है इसका थिकनेस और बने और ड्राई फ्रूट अच्छे से मिल जाए इसके अंदर। तो प्रॉपरली हमारा ड्राई फ्रूट मिक्स होके थिकनेस आ चुका है और गैस को ऑफ कर दिया है और हमारा जो बैटर है ठंडा हो चुका है। तो हमने इस तरह का बर्तन ले लिया था। आपका पास केक टोन ना हो तो ऐसे बर्तन से भी काम चल जाता है। इसके अंदर में हमने थोड़ा सा घी ग्रीस कर लिया था। अब इसके अंदर में हम सारा बैटर को फैला लेंगे और टैप टैप कर देंगे और इसको ठंडा होने के लिए कम से कम तीन से चार घंटा सेट होने देंगे। अगर ठंडा होने के बाद आपका पास फ्रीज़ हो तो फ्रीज़ का अंदर में इसको सेट करके रख सकते हो ताकि इसका थिकनेस और ज़्यादा बने रहे और ये अच्छे से सेट हो जाएगा।
हम इसके ऊपर में सफ़ेद तिल को गार्निशिंग कर देंगे। अगर आपका पास ड्राई फ्रूट हो तो ड्राई फ्रूट भी गार्निशिंग कर सकते हो। तो प्रॉपर हमारा हलवा बनके रेडी है। तो ये ठंडा होने देंगे और इसके बाद में हमने इसको कट कर लिया था पीसेस में। तो हमारा कट किया हुआ क्लिप मिस हो गया है, देख सकते हो। बहुत ही अच्छा सेट होके ये बना हुआ है और देखने में भी बहुत अच्छा लगता है और खाने में बहुत अच्छा लगता है। बच्चे बूढ़े सभी को पसंद आता है। तो इस तरह का Veetrootkahaluwa बनके रेडी है खाने के लिए, सर्व करें एक प्लेट में। तो I hope कि आपको मेरा recipe पसंद आया होगा। पसंद आए तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर करें, दोस्तों में शेयर करें और पहले बार आ रहे हो तो मेरा चैनल को subscribe ज़रूर करें ताकि ऐसे ऐसे मैं अच्छे अच्छे recipe लेके आपके सामने आता रहूँ। तो thank you so much, thank you for watching me, bye bye friends.